दोस्तों, जिस हथियार का हमारी सेना पिछले लंबे समय से इंतजार कर रही थी, फाइनली आज उसी हथियार को बनाने के लिए हमारी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने हरी झंडी दे दी है। आप सभी ये बात जानते हो कि इस समय हमारी सेना 1700 के आसपास FRCV यानी कि फ्यूचर रेडी कॉम्बैट व्हीकल को लेना चाहती है और आज इन्हीं FRCV को लेकर हमारी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने एक्सेप्टेंस ऑफ नेसेसिटी को मंजूरी दे दी है और बताया यह जा रहा है कि हमारी सेना के लिए 1770 की संख्या में FRCV को लिया जाएगा। इस प्रोजेक्ट को तीन अलग-अलग फेज में डिवाइड किया गया है। हर एक फेज के दौरान 590 की संख्या में फ्यूचर रेडी कॉम्बैट व्हीकल को बनाकर तैयार किया जाएगा और इनको हमारी सेनाओं को दिया जाएगा। इस प्रोजेक्ट को लेकर हमारी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का कहना है कि इस प्रोजेक्ट में प्राइवेट सेक्टर की कंपनी और पब्लिक सेक्टर की कंपनी को इन्वॉल्व किया जाएगा। यहाँ पर इन दोनों ही कंपनियों को डेवलपमेंट कम प्रोडक्शन पार्टनर के रूप में चुना जाएगा, यानी कि डिजाइन तो डीआरडीओ की तरफ से दिया जाएगा और जो प्रोटोटाइप बनाया जाएगा वो इन कंपनियों द्वारा ही बनाकर तैयार किया जाएगा। इस प्रोटोटाइप को बनाने के लिए हमारी गवर्नमेंट की तरफ से 90% की फंडिंग की जाएगी और बचे हुए 10% पैसे को उस कंपनी को ही खर्च करना होगा जो इस प्रोजेक्ट में हिस्सा लेगी। जब हमारा फ्यूचर रेडी कॉम्बैट व्हीकल बनकर तैयार हो जाएगा और बाद में जब इसको प्रोडक्शन के लिए भेजा जाएगा, उस समय 60% और 40% के तहत इनका ऑर्डर दिया जाएगा, यानी कि 60% FRCV को बनाने का उस कंपनी को मौका दिया जाएगा जो कंपनी कम बोली लगाएगी और 40% FRCV को वो कंपनी बनाएगी जिसकी तरफ से बोली थोड़ी ज्यादा लगाई जाएगी। साथ में एक अपडेट UAE को लेकर भी आया है, जहां पर बताया जा रहा है कि इस समय UAE की एड्स ग्रुप हमारी किसी ऐसी प्राइवेट कंपनी की तलाश करने में लगी हुई है जो UAE की एड्स ग्रुप के ड्रोनों का मास प्रोडक्शन कर सके। इस समय देखा जाए तो एड्स ग्रुप हमारी प्राइवेट सेक्टर की कंपनियों से अपने 20 ड्रोनों का मास प्रोडक्शन कराना चाहती है और इस समय UAE की तरफ से ये प्लानिंग की गई है कि हम इन ड्रोनों का भारत के अंदर ही प्रोडक्शन कर कर भारत को भी बेचेंगे और भारत के अंदर से ही इन ड्रोनों का एक्सपोर्ट भी करेंगे। साथ में UAE की तरफ से भारत को अपना रीच एम नाम का ड्रोन भी ऑफर किया जा रहा है। UAE अपने रीच एम ड्रोन के लोकल प्रोडक्शन राइट भी भारत को देने के लिए इस समय पूरी तरीके से तैयार है। UAE का जो ये रीच एम नाम का ड्रोन है, इस ड्रोन की मदद से हम काफी आसानी से सर्विलेंस भी कर सकते हैं और इस ड्रोन की मदद से हम ग्राउंड अटैक भी काफी आसानी से कर सकते हैं। इस ड्रोन की कुछ खासियतों की बात की जाए तो रीच एम का जो मैक्सिमम टेक ऑफ वेट रहने वाला है वो 1500 किलोग्राम के आसपास रहने वाला है। ये ड्रोन अपने साथ में साढ़े तीन सौ किलोग्राम के पेलोड को लेकर जा सकेगा। इस ड्रोन की क्रूज स्पीड 175 किलोमीटर प्रति घंटा होगी, यानी कि ये ड्रोन 175 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवा में अपनी पोजीशन को बदल सकेगा। और इस ड्रोन का एंड्योरेंस टाइम यानी कि इस ड्रोन की उड़ान भरने की क्षमता 24 घंटों की होगी। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या हमको UAE के इस रीच एम नाम के ड्रोन को लेना चाहिए, हाँ या फिर ना। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.